यह है जोहाला नहरुबिश्व विद्याले हिंदी एमे का प्रशन पत्र 2020 का तो जो बच्चे एंट्रेंस एक्जाम की तुजारी कर रहे हैं उनके लिए ये दो शाल का जो प्रशन पत्र दिया हुआ है 2020 और 2019 का उनका हम सोलूशन करेंगे तो ये 2020 का है इसके बाद से नेक्स्ट विडियो में 2019 का आएगा तो आएए देखते हैं पहला प्रशन है रामचंद सुकले ने हिंदी का इस टिल किस निवन्दकार को कहा है तो इसका अंसर हो जाएगा ऑप्शन भी बालक्रिश भाट दूसरा है निम्ने में से कौन अग्ये क काबे संग्रा नहीं है तो इसका अप्शन हो जाएगा अप्शन डी कुछ कविताएं प्रशन तिसरा है निम्ने लिखित कहानियों का प्रकाशन वर्ष निम्ने लिखित कहानियों का प्रकाशन वर्ष निम्ने लिखित कहानियों का प्रकाशन वर्ष निम्ने लिखित कहानि सी एक टोकरी भर मिट्टी प्लेग की चुड़ेल और प्लेग की चुड़ेल ग्यारा वर्ष का शमय दुलाई वाली ये अप्शन सी होगा इसका अंसर प्रशन चोथा है नेमने दो कथरों में से एक को अभीकथन ए ताथ दूसरे को तर का आज से नमांकित किया गया है अभीक सीलता से है तरक दिया गया है आधुनिक्ता से देव परंपरा विरोधी होती है उपरोक्त कत्वनों के प्रकास में नीमन विकलपों से सरवाधिक उचित उत्तर चुनिये तो इसमें चार अप्शन दिये हुए हैं A, B, C, D तो इसका अप्शन हो जाएगा आपका B है A सही है परंथु आर गलत, B इसका हो जाएगा उसके बाद प्रश्न पांचवा है इनकी सी विसुद्ध सरस और सक्तिसाली ब्रजभासा लिखने में और कोई कभी समर्थ नहीं हुआ, रामचन्द सुकल का यह कथन किस कभी के लिए कहा गया है, तो रामचन्द सुकल ने यह कहा है यह पंक्ति कही है, तो प्रश्न छठा है, कहां करुणा निधी के सव सुए, जागत नहीं अनेक जतन करी भारत वाशी रोए, उक्स पंक्तिया किस नाटक से ली गई हैं, तो इसका हो जाएगा यह पंक्तिया ली गई हैं, निल देवी से, आप्शन डी, आप्शन डी है, प निम्न में से कौन सी कहानी के रचनाकार अमरकांत नहीं हैं, तो इसका अप्शन हो जाएगा बी, महुवे का पेंड, भीम्ब और चित्र की सरवाधिक भूमिका किसमे हैं, तो इसका अप्शन हो जाएगा अप्शन C, समसेर, प्रशन नवा है, ज्यों ज्यों निहारिये नेरे हैं नैननी, त्यों त्यों खरी निकरे, सी निकाई, तो इसका अंशर हो जाएगा, मत्ती राम, यानि कि इस पंक्ती को कभी मत्ती राम ने कहा है, निमने में से कौन सी कहानी आदाश परक नहीं है, कफवन, पंच परमेश्वर, बुडिका की बड़े घर की बेटी, तो इसमें से कौन आदाश परक कहानी नहीं है, ये बताना है, इसका हो जाएगा कफवन नहीं है, ये बाकि सब आदाश परक कहानी tangled हैं, प्रशण 11 है, महाविप अद्य त्य ने सरस्वति पत्रिका का संपाधन किया ता, कि सन में किया ता, संपाधन सर्षति पत्रिका का ये बताना है, उमें, तो ये वाले हो इसका संपाधन किया, ता 1923 से, इसमें ये जनने वाली बात है कि सहस्वति पत्रिया जो परकाशन हुआ था वो सन 19.20 से प्रारम हुआ था लेकिन 19.30 में इसके संपाधक मने ते माभी पशाद दिवेदी ने तो इसका अंसर ये हो जाया 19.30 से 19.20 इसमी तक माभी पशाद दिवेदी इसके संपाधक रहे तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रश्ण संख्या 12 है प्रश्ण संख्या 12 है प्रश्ण के अबारा है अपने अपने पिंजरे किस लेखक की आत्मकता है तो इसका अंसर हो जाएगा बारका दी प्रश्ण 13 भट नायक ने काबे के सब्द ब्यपार को निमनी कित में से किस आधार पर विवाजित किया है तो इसका अप्शन हो जाएगा डी अभिदा भावक्त भोजक्त वा प्रश्ण नम्बर 14 है निमनी दो कथनों में से एक को अभिकथन ए तता दूसरे को तर्क आर से नामांकित किया गया है अभिकथन ए है दुएदी यूग जागरण सुधार यों नैतिक मुल्यों की प्रतिष्टा का यूग है तर्क दिया गया है आर क्योंकि गांधी के व्यक्तित्व से अभिभूत ततकालिन रचनाकार साहीत रचना में प्रवरित थे उप्रोक्त कतनों के प्रकाश में निमन बिकल्पों से सही उत्तर चुनिए इसमें चार अप्शन दी हैं A B C D इसमें बताना है कौन सा विकल्प सही है तो इसका अप्शन हो जाएगा C A तथा R दोनों सही है और R A की सही व्यक्या है यह है अप्शन C प्रशन 15 है बंग महिला का वास्तविक नाम है तो बंग महिला का वास्तविक जो नाम है वो फिरी मती राजेंदर बाला घोष प्रस्न शोला है निर्मल बर्मा की किस रचना को सहीत अकादमी पुरुषकार दिया गया है तो निर्मल बर्मा की सहीत किस रचना को सहीत अकादमी पुरुषकार से समानित किया गया था तो इसका option हो जाएगा कव्वे और काला पानी ये जो रचना है निर्मन बर्मा की इसको जो है सहीत अकादमी पुश्कार से सम्मानित किया गया था प्रश्ण संख्या 17 कभीर ने केवल भीन प्रतित होती हुई परोक्ष सत्तक की एक्टा का आभास दिया था परत्यक्ष जीवन की एक्ता काद्रिश श्रामने रखने की आउस्यक्ता बनी थी यह जाईसी द्वारा पूरी हुई जाईसी के संदर्व में उक्त कथन किस अलूचका है तो देखिए इसका जो option हो जाएगा भी होगा रामचंद शुकले ने ऐसा कहा है जाईसी के संदर्व म इनके पुष्टक हिंदी सहीत्य का इतिहास उसमें आपको यह सारे इनके जो पंग्तिया पूछी जाती है वह उसमें मिल जाएगा तो आप उसे पढ़ सकते हैं चित्रधार प्रस्ण के 18 है चित्रधार सिर्षक कविता के रचाइता हैं तो चित्रधार कविता रचाइता ज बी जैसांकर परशाद है चित्रधार के जैसांकर प्रस्ण कॉत्स आपयास ध़ना कार कौन देखिए इनकिया प्रस्ण का 19 यह एक प्रस्ण के रचनाकार कौन हैं प्रशन शंक्या 21 होगा परिंदे कहानी के रचनाकार कौन है तो परिंदे कहानी के रचनाकार हू hep यह हैं निर्मल बर्मा यह बहुत ही अच्छी कहानी है इसे आप पाड़ सकते हैं बहुत लंबी कहानी है 21 हो गया प्रश्ण 22 है दी से कैन सेक्स की रचनाकार है कि इसके हैं सीमोन दा गुवार जैश्रा की नाम से ही विदित हो रहा है कि यह कोई विदेशी पुष्टक लग रही है वैसे ही इनके लेखक भी होंगे तो जैसा कि आप्शन में भी दिया हुआ है तीन आप्शन में तो इसके आप्शन हो जाएगा दी शीमोन दा बुवार ठीक है शीमोन दा बुवार प्रशन संख्या तेश ध्वनी भेद निरूपण के आधार प्रशन के तेश से ध्वनी भेद ध्वनी भेद निरूपण के कि अधार है तो तिसके हो जाएगा उप्चार बसतु अलंकार रस अप्शन बी होगा ठीक है ऑद्वनी भेद के यह हो जाएगा प्रशन 24 है प्रियोगवाद सब्द का प्रथम प्रियोग किस ने किया था तो प्रियोगवाद सब्द का प्रथम प्रियोग किया था नंदू दुलारे बाचपहिने option D रस्वों के अस्थाई भाव का सही मेल कीजिए तो रस्वों के अस्थाई भाव का सही मेल क्या है इसमें option दिया हुआ है A, B, C, D इसमें बताना है कि सही मेल कौन सा है 25 A, B, M, C तो इसका option हो जाएगा B, ठीक है A, B, M, C A, B, M, C अर्थाद निर्वेद सांट पे जाएगा B, अदभुत जो है वो जाएगा बिश्में बिभाटस जो C है बिभाटस जो बिभाटस है वो जुगपसा रोदर उत्षा ठीक है तो इसका option B हो जाएगा उसके बाद प्रशन संख्याद 26 कभीर की अपेक्षा खुस्रो का ध्यान बोल चाल की भासा की ओर अधिक था या उक्ति किस आलोचक की है तो प्रशन संख्याद 26 कर भी अचार रामचंदर सुकल होगा ये अचार रामचंदर सुकल की परक्ति तो आप दोस्तों देख सकते हैं प्रशन संख्या 27 से निम्न दो कथन दिये गए हैं कथन फर्स्ट और कथन सेकेंड तो कथन फर्स्ट क्या है नमबर सिंग के अनुसार हिंदी कभीता में ब्यंग का बेका जितना सुंदर विकास चायवाद में हुआ उतना कहीं नहीं दूसरा कथन है नमबर सिंग के अनुसार हिंदी कभीता में ब्यंग या तो निराला ने लिखे या फिर नागा अर्जुन और केदार ने अपरोध कथनों के परकास्ट में निम्न बिकल्पों से सरवाधिक उचित उत्तर चुनिये तो इसका option हो जाएगा डी जो है कथन ए फर्स्ट गलत है परन्तु कथन सेकेंड सही है ठीक है दोस्तों तो ये प्रशन संखे आप 28 पे देखते हैं प्रशन संखे 28 है कि स्रीधर पाठक द्वारा अनुदीत पुष्ट को के नाम है तो देखिए दोस्तों उजड़ ग्राम भी एक अंतवाश्य योगी ये भी है स्रांत प्रथीक भी है इसका option हो जाएगा डी देहरा दुन ठीक है दोस्तों तो इसका option हो जाएगा देहरा दुन तो निमने बिकल्पों में से सही उतर चुनिए तो हमको इसमें से बिकल्प चुनना है अर्था देहरा दुन भारत गित जो है नहीं होगा और बाकी ये उपर के इसका option हो जाएगा डी ए बी और शी ए बी और शी यानि कि हमें यह चुनना था कि इस इधर पाटक दोबार उनुदित पुस्तकों के नाम है तो ए बी सी एकांतवासी योगी उजडग्राम और स्ट्रांथ पतिके तीनों ही उनकी पुस्तके हैं जिसमें से उजडग्राम औ और स्ट्रांथ पत्तिके एकांतवासी योगी यह जो हैं यह अनुबादित पुस्तके भी हैं प्रशन संख्या 29 पर देखते हैं बेदना में एक सकती है जो दिष्टी देती है जो यातना में है वह द्रश्टा हो सकता है यह किसका कथन है तो यह हो जाएगा option C अगे का अगे का यह कथन है प्रस्ण संख्या 30 निम्न दो कथनों में से एक को अभी कथन ए ताथा दूसरे को तरक आशन मंकित किया गया है अभी कथन ए है संभावता कलपना सब्द का जितना अधिक प्रियोग और उसकी जितनी लोग प्रियता चायवाद के दुआरा मिली उतनी पहले कभी न मिली थी तरक आर है कलपना ही उनकी वह सक्ती है जिसके दुआरा वे अपने बंदनों की सीमा में रहते हुए भी उन मुक्त अकास में बिच्राण करने का सूख लेते थे उप्रियोट कत्रों के प्रकास में निमन विकलपों उससे सही उतर चुनिये प्रस्तुत अलोचनात्मक प्रस्तुत अलोचनात्मक अथन किस अलोचा का है पंत जी की अभासित होने वाली समाजिक्ता में उतनी समाजिक्ता नहीं है जितनी निदाला की अभासित होने वाली बैक्तिक्ता में है पंत जी के आसावाद में भी उतनी सक्ती नहीं है जितना निदाला के निदासावाद में है ये पंक्तियां किसकी हैं ये हमें बताना है तो ये पंक्तियां है option d नामबर सिंग ने ये कहा है ऐसा ये भी बहुत अच्छे आलोचक रहे हैं और इनकी एक आलोचक ना पुष्तक है जिसका नाम है च्छायवाद ये प्रश्ण भी पूछा जाता है तो आप लोग इसे याद कर लें प्रण संख्याद 33 रेखते हैं गोबर पात्र का संबंध किस उपनियास से है तो गोबर का संबंध जो है गोदान से है गोबर गोदान का जो यह गोबर पात्र है यह यह नौई वक लड़का है गोदान का यह पात्र है इस प्रकार से भी प्रस्न पूछा जाता है प्रस्न चोंती से निम्न दो कथन दिये गए सुकल स्थ्षैल संकीर के प्रेश्ट का अनंद की उमण्द का ना मुट्सा है कर्म सुंदर के उपासक constitu कहला। के उपरोध क Алओं के प्रकास में ने मीभिकलपों 2020 करमा जाएगा कमा जा 59ひ बी कथन फर्स्ट गलत है और परन्तु कथन सेकेंड सही है बी ठीक है प्रस्टन किया पैंतिस देखते हैं हीरा डूम की कविता अच्छूत की सिकायत किस पत्रका में परकासित हुई थी तो इश्कांशर हो जाएगा भी सरसुति में होई थी पुरभी हिंदी की बोली नहीं है पुरभी हिंदी की बोली नहीं है तो आओधी भी है भगेली भी Oops वी ब्रज नहीं पुरभी हिंदी की नहीं है पश्चमी हिंदी की है पつ desa Ti Sioda रूठियो मारो पढ़काई कर लेल तो मीजाबाई कही है प्रश्णा 38 समयली कीजी ये प्रुष्कार दिया है एक साइड और रचनाए हैं हमें बताना है कि किस रचनाओं को कौन सी प्रुष्कार मिली है ठीक है तो निम्न बिकल्पों से सही उतर चुनना है तो इसका अप्शन सी होगा ठीक है अप्शन सी देखते हैं जो ए है वो फोर्थ पर जाएगा यानि कि ब्यास सम्मान मिला दुखम सुखम को उसके बाद जो बी है सही तकादमी मिला है वह अरन्या को बी का फॉर्ष्क पर जाएगा मंगला प्र पारितोशिक जो सी है वह अप्शन जाएगा इस सब्सक्राइब को मंगला प्रासाद प्रा पारितोशिक पुरुष्कार दिया गया है और ग्यान पीट पुरुष्कार जो दिया गया है वह दिया आपको चितंबरा के लिए ठीक है चितंबरा के लिए ग्यान पीट पुरुष्कार दिया गया है आईए अब नेक्स्ट प्र संवेदनातमक अभ्यव है किसी बस्तू का बहुत अच्छा लगना तर्ग दिया गया लोब आनंद स्वरूप है वह प्रोक्त कत्रों के प्रकाश में निम्न बिकल्पों से सही उत्तर चुनिए Federal again अमें सही उत्तर चुना है तो इसका option हो जायेगा option ए好吃 A कर traitor be a तता आर दोनों सही है और आर जो है A की सही व्याखया है प्राशन 40 से अलंकार संप्रदाई के परवर्त कौन है तो अलंकार संप्रदाई के परवर्त कौन है भामा बोंध और स्रमुंद्र-ुपनयास्त्त में और श्रमुंद्र का प्रतिकार्थ क्या है तो प्रशन 41 से इसका अप्स्ट्वर्षा स्वाध ब्यक्ति और स्रमश्टी tell such a ब्यक्ति और समस्टी प्रश्ण संक्या 42 कभी परिचाई के लेखक कौन हैं कभी परिचाई के लेखक हैं आनंद नहीं आनंद दास ठीक है ना अनंद दास हैं अफ्षन सी राम चंद सुकल की बहुत प्रशीद पंक्ति है यह हमेरे साती रहती है इसे याद करनें आप अच्छे से प्रश्ण संक्या 44 से नेम से इम उन्हेंसे संयुक्त्पणि God ego कमें सी बताना है तो इसका है औला है बाकी थंट्रह संयोंक्तुण ओपनटारिक्स सभी 법 25 से गोकुलाथ किसकी पूत्र देत Görachipाक्न जो पूत्रह लाथ थे भिद्व्तलाथ के अरहे पहले बल्भाचार फिर बिद्थलनाथ फिर गोकुलनाथ इस प्रकार से आप एक सिक्वेंस में याद कर लें तो गोकुल गोकुलनाथ हो गया फिर प्रस्ट 46 सुमेलित किजिए लेखक है एक साइड रचना है दी गई है निमने बिकल्पों से सही उतर चुनना है तो इसका उप्शन हो जाएगा डी है यानि कि जो शुरी कांतिर पाठ निदाला है वो काले करना में रचना है इंकी और जैसंकरपरश्राद की तितली है सुब्मित्तानंदन पंत की अ हार और प्रेम चंद जी की मंगल सूत्र ते कि मंगल शूत्र जो है कि अपूर्शना मानी जाती है कि तो आइए नेक्स्ट प्रश्ण को हम लोग देखते हैं प्रश्ण खेया साइं तालीस है इन में से किस नाटक का नायक प्रबृति और निबृति या काम और अध्यात्म के ध्वंद से उत्पन्त तनाव से ग्रस्त है तो इसमें प्रश्ण इसका हो जाएगा लहरो के राजहांस लहरो के राजहांस जो की मुहना के का नाटक है प्रत्न संख्या 48 निम्ने दो कथनों में से एक को अभीकथन ए तता दुसरे को तरक आश्रे नामांकित किया गया है अभीकथन ए है चायावाद ब्यक्तिवाद की विता है जिसका आरंब ब्यक्ति के महत्व कोश्रिकार करने और करवाने से हुआ तरक आर दिया गया है अधुनिकता लेरिक अथवा प्रगित किसी ब्यक्तिकता के प्रतिक हैं मद यूके संत भक्त और रित्ती वादी कभी प्रायर निर्वैक्तिक धंग से अपनी बाते कहते है अब्रोक्त कतिक्टनों के परकास्ट में निम्ले विकलतों से सही उत्तर चुरिएं ए सही है परंदू आर गलत है बी गलत है परंदू आर सही हैसी अत्तार को रहें प्रात्मी कलपना और गौण कलपना कि संकलपना निमनलिखित निमनलिखित से किस का चिंतक ने की है तो इसका अंशर हो जाएगा आपका प्रश्ण संक्या पचास अनन्द कादमबनी के संपादक कौन थे तो इसका अंशर हो जाएगा बदिनारांद चौधरी प्रेमगन तो दोस्तों आप लोग ने देखा कि यह पचास प्रश्णों के हम लोग ने सही उत्तर जान लिये हैं और यह पार्ट वान है पार्ट टू में जो सेश प्रश्ण रहे गए हैं उसमें हम लोग उसका जिक्र करेंगे तो आप लोग का बहुत बहुत धन्य बाद नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करने